हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आशु। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल XYZ sab kuchh. तो दोस्तों, सभी चालकों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दी है बहुत बड़ी राहत। जी हां दोस्तों, सभी ड्राइवर भाइयों के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये खुशखबरी हमारे सुप्रीम कोर्ट के माननीय जज साहब ने सभी ड्राइवर भाइयों को दी है। सुप्रीम कोर्ट के जज साहब ने एक ऐसा जजमेंट दिया है जिससे हम सभी ड्राइवर भाइयों को काफी ज्यादा राहत मिली है। दोस्तों, यहाँ पे मैं एक चीज आपको बता दूं, ये जो खुशखबरी है, ये जो जजमेंट है, ये सभी ड्राइवरों पर लागू होता है, चाहे वो ऑटो ड्राइवर हो, टैक्सी ड्राइवर हो, बस ड्राइवर हो या फिर ट्रक ड्राइवर हो। इसके अलावा चाहे वो प्राइवेट कार का ही ड्राइवर क्यों ना हो। तो दोस्तों, अगर आप भी ड्राइवर हैं और किसी भी प्रकार की गाड़ी चलाते हैं तो वीडियो पूरा एंड तक देखना दोस्तों। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। और अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर इसी प्रकार ट्रैफिक से जुड़ी, आरटीओ से जुड़ी और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से जुड़ी समस्त प्रकार की जानकारी हमेशा मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्या जजमेंट दिया है जिससे सभी वाहन चालकों को काफी ज्यादा बड़ी राहत मिली है। दोस्तों, इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में कई बार जाने अनजाने में, कई बार जल्दबाजी में, कई बार आपसे या आपके सामने वाले वाहन से गलती हो जाती है और दुर्घटना हो जाती है। कई बार दुर्घटना छोटी होती है जो वहीं पर ले दे के रफा दफा हो जाती है, लेकिन कई बार दुर्घटना बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती है जिससे कि सामने वाले व्यक्ति को या खुद को काफी ज्यादा चोटें आती हैं या फिर जान भी चली जाती है। तो ऐसे में दोस्तों बात आती है इंश्योरेंस क्लेम की। तो इंश्योरेंस कंपनियां ड्राइवर को इंश्योरेंस क्लेम देने से मना कर देती हैं। कभी वो कहती हैं इनका लाइसेंस नकली है, फेक है, डुप्लीकेट है या फिर इनका लाइसेंस कमर्शियल नहीं है। इस प्रकार के तमाम बहाने बनाती हैं ये इंश्योरेंस कंपनियां ताकि उनको इंश्योरेंस क्लेम ना देना पड़े। तो दोस्तों, ऐसे ही कम से कम 70 से 80 मुकदमे इस समय कोर्ट में चल रहे हैं, लेकिन एक केस के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने साफ क्लियर कर दिया है कि इंश्योरेंस कंपनियां किसी भी ड्राइवर द्वारा दुर्घटना होने पर इंश्योरेंस क्लेम देने से मना नहीं कर सकती हैं, चाहे उसका लाइसेंस असली हो, नकली हो, एक्सपायर हो। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। अब इंश्योरेंस कंपनी ड्राइवर को इंश्योरेंस का क्लेम देने से मना नहीं कर सकती है, चाहे उसका जो लाइसेंस है वो फेक हो, एक्सपायर हो। ये कोर्ट ने बिल्कुल साफ कर दिया है। और कोर्ट ने ये भी कहा, चाहे गाड़ी मालिक चला रहा हो या फिर ड्राइवर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गाड़ी का अगर इंश्योरेंस है तो वो दोनों पर लागू होगा, चाहे वो ड्राइवर हो चाहे वो मालिक हो। अगर गाड़ी के द्वारा कोई दुर्घटना होती है तो कोई भी इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस क्लेम देने से बच नहीं सकती है। तो दोस्तों, ये सभी वाहन चालकों के लिए काफी काफी बड़ी राहत वाली बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा जजमेंट दिया, क्योंकि कई बार दुर्घटना इतनी ज्यादा बड़ी हो जाती है और इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस क्लेम देने से मना कर देती है, तो वो सारा का सारा जुर्माना या तो ड्राइवर को देना पड़ता है या फिर वाहन के मालिक को। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के आने के बाद अब वाहन चालकों को और वाहन मालिकों को काफी बड़ी राहत मिली है। तो सुप्रीम कोर्ट के जज साहब को धन्यवाद करते हुए इस वीडियो को करूंगा यहीं पे समाप्त। मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।